और Christmas में कई मुसलमान ईसाई से कहते हैं मैरी Christmas. जब आप मैरी Christmas कह रहे हैं, आप नौज़ बिल्लाह शहादत दे रहे हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने 25 दिसंबर को बेटा जना। क्योंकि ईसाई ये Christmas बनाते हैं 25 दिसंबर और कहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने नौज़ बिल्लाह एक बेटा जना ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को। आप उन लोगों से दावत तो नहीं करते, दावत की बात तो दूर रही, आप उनके साथ मिल जाते हैं। आप शहादत दे रहे हैं कि अल्लाह ने बेटा जना। दावत देना बहुत आसान है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उनसे झगड़ा करो। आप उनकी किताबें पढ़िए और उनकी किताबों के जरिए आप उनके साथ दावत करो। हम मुसलमान, दावत हमारा फर्ज है, हम इस फर्ज को भूल चुके हैं। हमारा फर्ज है कि हम इस्लाम का पैगाम गैरों तक पहुंचाए। आज की जो हालात है, गैर मुसलमान जो इस्लाम के खिलाफ बात कर रहे हैं, काफी हद तक उसके जिम्मेदार हम भी हैं, क्योंकि हम अल्लाह सुब्हाना व तआला का पैगाम, इस्लाम का पैगाम, कुरान मजीद का पैगाम गैरों तक नहीं पहुंचाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह बकरा में, सूरा नंबर 2 आयत नंबर 111 में, वकालू लन यदखुलुल जन्नत इल्ला मन काना हूदन औ नसारा। वो लोग कह रहे हैं यहूद और नसारा कि आप मुसलमान, आप जन्नत में कभी भी नहीं जाएंगे, चाहे आप कितने भी अच्छे अमाल करो, चाहे आप नमाज पढ़ो, चाहे रोजा रखो, चाहे ज़कात दो, चाहे आपके माथे पे नमाज के दाग हो, आप लोग कभी भी जन्नत में नहीं जाएंगे जब तक आप यहूद या नसारा ना बने। अल्लाह ताला फरमाते तिलका अमानियुहुम, ये उनकी बकवास है, वेन डिजायर्स। कुल कहो, हातु बुरहानकुम, आप अपना बुरहान पेश करो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर आप सच्चे हैं। और अगर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर कोई भी डींगे मारता है, बड़ी बड़ी बातें कहता है, तो उनसे कहो कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, आप अपना सबूत पेश करो अगर आप सच्चे हो। और ये ईसाई अपना सबूत, अपना बुरहान बाइबल को पेश करते हैं और कहते हैं my Bible says this, my Bible says that, my Bible says this, my Bible says that. मेरी बाइबल ये चीज कहती है, मेरी बाइबल ये चीज कहती है, मेरी बाइबल ये कहती है, मेरी बाइबल वो कहती है। हमें क्या करना चाहिए? क्या बाइबल को पूरी चाट लेना चाहिए? अगर कोई भी अपना बुरहान पेश करता है तो हमें उस बुरहान की तहकीक करना चाहिए।
अगर कोई शनाख्ती कार्ड आपको दिखाता है, कोई आइडेंटिटी कार्ड दिखाता है, तो we have to verify the identity card. हमें देखना चाहिए कि शनाख्ती कार्ड सही है क्या नहीं। उनका जो बुरहान है, तहकीक करने की दूर की बात है। ये ईसाई लोग मुसलमानों के दरवाजे को खटखटाते हैं और हमारा कुरान हमारे खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। सारी दुनिया में, हिंदुस्तान में भी और खुसूसन पूना में कई क्रिश्चियन इदारे हैं, कई क्रिश्चियन मिशनरी है जो मुसलमानों के घर को खटखटाते हैं और हमारा बुरहान हमारे खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। वो मुसलमान से पूछते हैं क्या आपके कुरान में नहीं लिखा है कि बाइबल अल्लाह का कलाम है? और अक्सर हम मुसलमान कहेंगे यहाँ लिखा है, तो आप बाइबल पे अमल क्यों नहीं करते? हमारे पास कोई जवाब नहीं। फिर वो सवाल पूछते हैं, कुरान मजीद में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कितने बार कुरान मजीद में आता है? अगर आपको पता है तो आप कहेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कुरान मजीद में पांच बार आता है, चार बार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक बार अहमद। ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में नाम से कितने बार है? अगर आपको नहीं पता है तो आपसे कहेंगे कि ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र नाम से कुरान मजीद में 25 बार आता है। फौरन सवाल पूछेंगे, कौन शख्स बड़ा जिसका जिक्र कुरान मजीद में पांच बार नाम से है वो शख्स बड़ा कि जिसका जिक्र कुरान मजीद में 25 बार है नाम से वो बड़ा? कौन बड़ा, 25 या 5? आपसे सवाल पूछेंगे लेकिन आपको जवाब नहीं देंगे, वो आपके जहन को मजबूर करेंगे सोचने पे। दूसरा सवाल पूछते हैं, आपके आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या उनके वालिद और वालदा थे? बेशक उनके वालिद भी थे, वालदा भी थी। नेक्स्ट सवाल पूछते, ईसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम के वालिद और वालदा थे? हम कहेंगे ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा थी, वालिद नहीं थे। फौरन सवाल पूछेंगे, कौन बड़ा, जो इंसान वालिद के जरिए पैदा होता है वो बड़ा कि वो इंसान जो वालिद के बिगर पैदा होता है बड़ा? वो सवाल पूछेंगे मुसलमान से लेकिन जवाब नहीं देंगे, वो आपके जहन को मजबूर करेंगे सोचने पे। कौन बड़ा, वो शख्स जो वालिद के जरिए पैदा होता है बड़ा है कि वो शख्स जो वालिद के बिना पैदा होता है बड़ा है? सवाल करेंगे लेकिन जवाब नहीं देंगे, वो आपके जहन को सोचने पे मजबूर करेंगे। कई क्रिश्चियन मिशनरी दुनिया भर में मुसलमानों के घर को खटखटाते हैं and they are using us like punching bags.
They are making nest in our head. हमारे सिर में घोंसला बना रहे हैं और हम जवाब भी नहीं दे सकते। दूसरा सवाल पूछते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा है कि उनका इंतकाल हो चुका है? और हमें मानना पड़ेगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका इंतकाल हो चुका है, मदीना में दफन है। ईसा अलैहिस्सलाम वो जिंदा है क्या उनका इंतकाल हो चुका है? और इस्लाम में साफ तौर पे लिखा है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा उठाया है। तो कौन बड़ा? वो पैगंबर जो जिंदा है बड़ा है कि वो पैगंबर जो मर चुका है बड़ा है? आपसे सवाल करते हैं लेकिन सवाल का जवाब नहीं देते। आपके जहन को मजबूर करते सोचने पे। हमारा बुरहान, हमारा कुरान हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरा सवाल पूछते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई भी मोजिज़े किए हैं? हम कहेंगे हाँ बेशक बहुत से मोजिज़े किए। उन्होंने कभी भी मुर्दों में जान डाली? और हमें मानना पड़ेगा कि कुरान शरीफ की कोई भी आयत नहीं है, कोई भी सही हदीस में नहीं लिखा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुर्दे में जान डाली। उनका अगला सवाल, ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दे में जान डाली? और हमें मानना पड़ेगा कुरान मजीद में साफ तौर पे लिखा हुआ है, बिइज़्निल्लाह, ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा उठो अल्लाह के नाम से। ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दों में जान डाली। तो कौन बड़ा? जो मुर्दों में जान डाल सकता वो बड़ा कि जो मुर्दों में जान नहीं डाल सकता बड़ा? सवाल करते हैं, आपके जहन को मजबूर करते हैं सोचने पे, और अब मुसलमान जवाब भी नहीं दे सकते। ये सारे सवालात के जवाबात अगर आप कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे, ये सारे सवालात के जवाबात है। लेकिन अफसोस की बात है कि अक्सर मुसलमान कुरान मजीद को समझ के नहीं पढ़ते। अगर हम समझ के पढ़ेंगे, इन सारे सवालात के जवाबात दिए गए हैं।